विगत वर्षों की भातीस वर्ष भी फालगुन मास में होलिका दहन के पस्टात कपूर कंपने स्थत माता मंदर में माशीतला देवी के दर्शन पूजन करुण का आशिरवात प्राप्त करने के लिए बड़ी संख्या में श्रधालू पहुच रही हैं होलिका माता मंदर पर लगने वाले सोला दिवस ये बसरोडे मेले के सब्तम दिवस रधालों का मंदर पहुचना लगातार जारी रहा सब्तम दिवस रविवार होने के कारण हजारों की संख्या में भक्त जन मंदर पहुचे होलेका माता मंदर का कपाट भक्तों के दशन के लिए प्राता काल चार बजे से ही खुल गया था भक्तों की बीड इतनी थी कि मंदर प्रांगण से लेकर महराना प्रताफ सिंग चौक तक लंबी लाइन घंटों तक लगी रही भक्तों को जादा देर तक धूप में खड़े ना रहना पड़े इसके लिए मंदर प्रबंदक भारा भक्तों को जल्दी जल्दी माश्रीतला देवी के दशन करा कर भी जा जा रहा था आप स्वैम देख सकते हैं कि बसोडे मेले में माशीतला देवी के दर्शन करने आने वाले भक्तों की इस कदर भीड है मानिता है कि माशीतला देवी के दशन पूजन करने वाले भक्तों के घर पर एक दिन पूर्व बनाए बासी भोजन का माता शीतला देवी को भोग लगाते हैं और उसी भोग को प्रसाद के रूपे मंदिर प्रांगण में बैच कर ग्रहन करते हैं मानिता ये भी है कि माता शीतला देवी के दर्शन करने से बच्चों को होने वाली चेचक जैसी महामारी से जहां एक और बचाय रखा जाता है तो वहीं मंदर में पहुचने वाले भक्तों की सभी मनुकामनाएं पूर्ण होती है मेले में नाना प्रकार के स्ट्रॉल भी सजाए गये और मनोरंजन के लिए कई खेल आदी भी लगाये गये थे गाड़े इसके लिए भी पुलिस कर्मियों और भक्तों के बीच छड़ाप हुई बावजोद इसके पुलिस प्रशासन द्वारा पूरी तरह से विवस्था बनाई गए लेकिन देखने को मिला कि शासन और प्रशासन द्वारा कोविन-19 गाइडलाइन का पालन कराने के लिए जो ने लगातार जारी किये जा रही हैं वे मंदर परिसर में बहुत ही कम देखने को मिले ना तो लोग चेरों पर मास्क लगाए हुए थे और ना ही मंदर परिसर के किसी भी कौने में सैनिटाइजेशन की विवस्था थी और तो और भीड इतनी थी कि लोग सोशल डिस्टं सिंग का पालन करना भी भूल चुए थे मेले में लगे नाना परकार के स्टॉलों से मंदर पहुचने वाले शुरधालों ने जहां एक और अपनी पसंद के समान खरीदे तो वहीं चाट पकोडियों के दुकान पर खड़े रहकर उनका स्वाद भी चक्का तो वहीं बच्च के महानगर में लगतार बढ़े है कोरोना के मरीजों को कैसे रोका जा सकेगा इसके लिए शासन अप प्रशासन को अभी और जादा सखत कदम उठाने होंगे तब ही इस वैश्विक महामारी को रोका जा सकेगा